दिल्ली एंसियार सहिद देश के कई हिस्सों में फ्लाट खरीदारों को अपने घर की जगा सिर्व निराशा ही हात लगी है। असहाई महसूस कर रहे हैं क्योंकि बिल्डर उनको उनके फ्लाट का पोजेशन नहीं दे रहे हैं। रियाल्टी प्रोजेक्ट्स बन पड़े हैं और उनके वापस चालू होने के कई जगा कोई आतार नहीं दिख रहे हैं। हाला के बिल्डर को बुकिंग अमाउंट मिल चुका है। दस सालों में ये समस्या लगातार चलती आ रही है और हम लगातार दस साल से इसके लिए अपनी लड़ाई, अपने घरों की लड़ाई जो है वो लड़ रहे हैं। बहराल National Consumer Disputes Redressal Commission यानी NCDRC ने घर खरीदारों के हित में कदम उठाते हुए, ये फैसला लिया है कि जिस सोसाइटी में घर खरीदार ने फ्लैट बुक कराया है, अगर उसमें एक साल तक रुका हुआ काम चालू नहीं हुआ, तो खरीदार बिल्डर से पैसे वापस मांग स जाता है, एक बच्चा जो क्लास वन में अड्मिशन लेता है, इस दोरान वो कॉलेज में चला जाता है, और एक 50 साल का मिडल एज़ेड आदमी वरिष्ट नागरिक की स्टेडी में चला जाता है, एक नई चमचमाती डीजल गारी जो आपने घर लाई है, दस साल के बाद आ जो की फुल पेमेट कर चुके हैं, उनको फ्लैट नहीं मिला, उनकी डेथ हो गए, उनका परिवार जो सड़क पे घुम रहा है और सबसे दुखत संभावना कि दस साल पहले बुक कराए गए फ्लैट के खरीदार की एक लंबी बीमारी के बाद मौत भी हो सकती है समराच शर्मा, Go News